नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर और मैं हूं आपके साथ शेरिन। 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर तमाम राजनीतिक पार्टियों के साथ हाथ मिलाने और मजबूती दिखाने की कोशिश करने वाली mamata banerjee और तमाम विपक्षी पार्टियों के सामने आ रही है अब रार। जी हां, जिस विपक्षी दलों को लेकर 2024 के चुनाव पर दिया जा रहा है बड़ा जोर, आज इन्हीं विपक्षी पार्टियों के सामने आ रही है बड़ी समस्याएं। दरअसल आपके लिए बता दें कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee ने विपक्षी एकता को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि देश की राजधानी के लिए, यानी कि देश की राजनीति के लिए हम विपक्षी पार्टियों के साथ हैं, india alliance का हिस्सा है। पर इसी के साथ अगर हम बात करें पश्चिम बंगाल को लेकर, तो पश्चिम बंगाल में लेफ्ट और कांग्रेस के साथ गठबंधन नहीं करेंगी mamata banerjee. जी हां, पश्चिम बंगाल की राजनीति में ऐसे विवाद कई बार देखे जा चुके हैं और अब पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee ने साफ कर दिया है कि वो राज्य स्तर पर कोई समझौता नहीं करने जा रही हैं। उन्होंने साफ कहा है कि राष्ट्रीय स्तर पर मैं इंडिया के साथ हूं, india alliance के साथ हूं, लेकिन बंगाल में BJP, कांग्रेस और लेफ्ट जो हैं वो एक साथ हैं। यानी कि भारतीय जनता पार्टी जो कि पश्चिम बंगाल में tmc की एक कड़ी प्रतिद्वंदी बनती हुई नजर आ रही है और आज mamata banerjee ने अपनी ही सहयोगी पार्टियों को BJP के साथ बता दिया है। जी हां, लेफ्ट और कांग्रेस को लेकर mamata banerjee ने कहा है कि ये तीनों पार्टियां हमारे ही खिलाफ चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही हैं। और इसी के साथ आपके लिए बता दें कि बीते 31 जुलाई को mamata banerjee ने जो है वो कांग्रेस और लेफ्ट पर भी हमला बोला था। यानी कि एक बार नहीं, दो बार नहीं, mamata banerjee इन दिनों लेफ्ट और कांग्रेस पर लगातार हमले करती हुई नजर आ रही हैं, जिससे अब india alliance यानी कि इंडिया जो गठबंधन है, जिसको लेकर ये कहा जा रहा है कि 2024 के चुनाव में जो है वो भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ी शिकस्त मिलने वाली है, क्योंकि ये जो india alliance है ये एक साथ देश भर से चुनाव लड़ेगा। पर आज अलग-अलग राज्यों में इसी गठबंधन को लेकर रार सामने आ रही है, जो कि पश्चिम बंगाल से शुरू हो चुकी है। आज mamata banerjee का कहना है कि BJP, लेफ्ट और कांग्रेस जो हैं वो एक साथ मिलकर tmc को हराना चाहती हैं। तो इससे पहले भी उन्होंने 21 जुलाई को जो है कांग्रेस और लेफ्ट पर हमला बोला था और उन्होंने कहा था कि तब माना जा रहा था कि राज्य के भीतर विपक्षी दलों को लेकर एक सहमति बनती दिखाई दे रही है, लेकिन अब mamata banerjee ने सीपीएम और कांग्रेस पर जो, जो है जमकर निशाना साधा है। राजनीतिक बयानबाजियों को आमंत्रण जो है वो दे दिया है mamata banerjee के इन बयानों ने।
दरअसल आपके लिए बता दें कि राज्य स्तर पर दिख रहे मतभेद बता रहे हैं कि राष्ट्रीय राजनीति में मजबूत गठजोड़ बनाने की कोशिश में लगे विपक्षी दलों की जो राजनीति है वो आज किस तरीके से राज्य स्तर पर एक ऐसे मोड़ पर आकर खड़ी हुई है जहां पर किस पर भरोसा किया जाए या फिर किस पर भरोसा ना किया जाए। जी हां, पश्चिम बंगाल का ही उदाहरण लें तो यहां पर कांग्रेस और सीपीएम की राज्य इकाई लगातार Trinamool Congress पर निशाना साधते हैं। वहीं तृणमूल भी इन राजनीतिक दलों का हमला जो है वो लगातार करती आई है, क्योंकि BJP और कांग्रेस की अगर हम बात करें तो ये दोनों ही पार्टियां tmc की नीतियों को लेकर लगातार सवाल उठाती हैं, चाहे फिर वो अभिषेक बनर्जी का घोटाला हो या फिर कई और बड़े घोटाले जो कि पश्चिम बंगाल में हुए हों, जहां एक तरफ BJP इन तमाम चीजों को लेकर हमलावर रहती है और mamata banerjee से पूछे जाते हैं सवाल, तो वहीं राष्ट्रीय स्तर पर tmc के साथ हाथ मिलाने वाली कांग्रेस के नेता जो हैं वो भी mamata banerjee से सवाल पूछते हुए नजर आते हैं। अब देखना अहम रहेगा कि जो पार्टियां राष्ट्रीय स्तर पर एक साथ चुनाव लड़ने की दावेदारी पेश कर रही हैं, आखिरकार क्या होगा पश्चिम बंगाल के चुनावों को लेकर इनका हाल। अगर हम बात करें कि आज अगर mamata banerjee ये कह रही हैं कि वो पश्चिम बंगाल में अकेले सक्षम हैं, उन्हें किसी का साथ नहीं चाहिए, पर आपके लिए बता दें कि 2019 में BJP को मिली जबरदस्त सफलता के बाद जो है वो आज mamata banerjee के लिए भी कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव को लेकर अब जो है वो टेंशन सताने लगी है, क्योंकि 2019 के लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने जो है वो पश्चिम बंगाल में जबरदस्त जो है सफलता हासिल की थी और अब BJP एक बार जो है वो अपनी सफलता दोहराने के प्रयास में लगी हुई है। तो वहीं Trinamool Congress अपनी लोकसभा सीटों को बढ़ाने की तैयारी में दिखाई दे रही है। इसी क्रम में अगर पश्चिम बंगाल के विपक्षी दलों के बीच शेयरिंग फॉर्मूले को लेकर बात की जाए तो इसी बीच कई बार विरोधाभास भी सामने आया है इन तमाम राजनीतिक पार्टियों का, क्योंकि BJP जो है वो अपना अलग चुनाव लड़ेगी। और अगर पश्चिम बंगाल के इतर से देखें तो हाल ही में दिल्ली में ही ऐसा विवाद देखने को मिला था कि दिल्ली में हुई कांग्रेस की अहम बैठक के बाद पार्टी नेता अलका लांबा ने कहा था कि हम सातों सीटें जो हैं वो दिल्ली चुनाव से तैयारी कर रहे हैं, दिल्ली में कांग्रेस जो है वो सातों सीटों पर चुनाव लड़ेगी। और इसी का तुरंत जवाब जो है वो आम आदमी पार्टी की तरफ से भी दिया गया। आम आदमी पार्टी ने इस पर सवाल खड़े किए और उन्होंने कहा कि इसका तो औचित्य नहीं है, अब आम आदमी पार्टी जो है वो भी सात सीटों पर चुनाव लड़ेगी। तो यानी कि सीटों के बंटवारे को लेकर इस india alliance की जो पार्टियां हैं इनमें काफी ज्यादा मतभेद जो है वो देखा जा रहा है। दिल्ली में कांग्रेस के सामने आम आदमी पार्टी है, पश्चिम बंगाल में tmc लेफ्ट और mamata banerjee की पार्टी यानी कि tmc है, जो कि सीटों के बंटवारे को लेकर राज्य स्तर पर अलग अलग चुनाव लड़ सकते हैं, जिससे कि india alliance को कोई फायदा नहीं होगा। इसी के बीच में अगर हम बात करें, क्योंकि पश्चिम बंगाल की बात हो रही है, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee की तरफ से ये लगातार बयान दिए गए हैं, जिस पर कभी वो देश की केंद्र सरकार को CAA NRC जैसे मुद्दों पर घेरती हैं, कभी कहती हैं पैसा बांटा जा रहा है देश को बांटने के लिए, कभी कहा जाता है कि मैं मर भी जाऊंगी फिर भी CAA NRC लागू नहीं होने दूंगी, जिस पर BJP के नेता साफ कर चुके हैं कि अगर सीए इंप्लीमेंट करने की बात आती है तो सीए इंप्लीमेंट होकर ही रहेगा पश्चिम बंगाल में और mamata banerjee इसे रोक नहीं पाएंगी। जी हां, ये बड़ा बयान जो है वो BJP के प्रदेश अध्यक्ष सुकांता मजूमदार की तरफ से हालिया दिनों में ही मीडिया चैनल से बात करते हुए। और अब अगर सबसे बड़ी समस्या के ऊपर बात की जाए, क्योंकि mamata banerjee जो कि कहीं ना कहीं पश्चिम बंगाल में हर बार सरकार बनाने में इसीलिए भी सक्षम रहती हैं क्योंकि mamata banerjee के लिए मुस्लिम वोट बैंक जो है वो पश्चिम बंगाल में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और mamata banerjee मुस्लिम मतदाताओं को लेकर भी चिंतित हैं। जी हाँ, क्योंकि 2021 के विधानसभा चुनाव के बाद उपचुनाव और स्थानीय निकाय चुनावों में मुस्लिम मतदाताओं ने तृणमूल के अलावे अलावा जो है वो कांग्रेस पर ज्यादा भरोसा जताया और पश्चिम बंगाल में से बयालीस में से तेरह ऐसी लोकसभा हैं जहां पर मुस्लिम मतदाता जो है वो काफी ज्यादा अहम भूमिका निभाता है। और पिछले ही दिनों हमने देखा कि mamata banerjee के कई ऐसे मुस्लिम विधायक भी थे जिन्होंने पश्चिम बंगाल में हुई हिंसा को लेकर अपनी ही सरकार के ऊपर सवाल उठाए और ये कहा कि mamata banerjee की सरकार जो है, यानी कि हमारी खुद की सरकार, यहाँ दंगों को रोक पाने में नाकामयाब रही, जिसकी वजह से लोग भी काफी ज्यादा परेशान थे। और 2019 के लोकसभा चुनाव में इनमें से सात सीट पर तृणमूल और वहीं दो सीटों पर कांग्रेस की जीत हुई थी और जबकि चार सीट भारतीय जनता पार्टी के लिए मिली थी। जी हाँ, मालदा से दक्षिण कांग्रेस से पहले और भाजपा दूसरे नंबर पर थी, जबकि Trinamool Congress को साढ़े तीन लाख वोट मिले थे। और इसी तरह मालदा से उत्तर पहले से Trinamool Congress दूसरे नंबर पर रही और दोनों के बीच जो है वो सिर्फ एक लाख वोट का अंतर था। और इसीलिए mamata banerjee का जो मुस्लिम वोट बैंक है वो भी खिसक सकता है 2024 के चुनावों में, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी का पश्चिम बंगाल में लगातार ग्राफ बढ़ रहा है, पर उसके बावजूद भी mamata banerjee अकेले चुनाव लड़ने की बात कह रही हैं, क्योंकि शायद जिन पार्टियों के साथ वो राष्ट्रीय स्तर पर चुनाव लड़ने की बात कह रही हैं, कहीं ना कहीं इन पार्टियों में एक दूसरे को लेकर विरोधाभास है और ना ही तो भरोसा है। इसीलिए सीटों के बंटवारे को लेकर ये अनबन जो है वो कई राज्यों में दिखाई दे रही है। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।